4 इन 1 को जोड़ता हूँ।
जोड़िए जोड़िए।
हाँ जी, 4 इन 1 बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
हाँ बहुत बहुत धन्यवाद आपका, जोड़ लिया आपने।
अच्छा जी, आपको क्यों लगता है नहीं जुड़ेंगे?
हेलो।
बोलिए, बोलिए क्या कहना चाहते हैं?
हाँ, तो अब आप कह रहे हैं कि भाई आपको हर जगह बुद्ध ही दिखते हैं, तो इसमें कोई भी आश्चर्य नहीं है, ठीक है ना। जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपको हर जगह बुद्ध आएंगे, कोई बात नहीं, हमें हर जगह राम दिखते हैं, ठीक है जी। सिया राम मैं सब जग जानी, करो प्रणाम जोर जुग पानी, ठीक है जी। हम जो है हर जगह हमें राम ही राम दिखते हैं, ठीक है, इसमें कोई आश्चर्य नहीं है, ठीक है। और अब आगे चलिए, और किस पे आपको डिबेट करना बताइए।
अच्छा, ये राम वैसे कैसे आपको दिखते हैं? थोड़ा हम लोगों को भी दिखाइए ना राम।
हम्म, राम जो है कोई सुनिए, हाँ हाँ,
राम जो हैं, राम के पिताजी का नाम क्या था वैसे? राम के पिताजी का नाम क्या था?
राम के पिताजी का नाम दशरथ था। कौन से पिताजी थे?
मतलब वो कौन से पिताजी थे? बायोलॉजिकल पिता थे या वैसे थे?
जैसे ज, जब के जब जो सबके पिताजी होते हैं, जो सबके पिताजी होते हैं।
केवल नाम देने वाले? नहीं तो मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि उन्होंने बच्चे पैदा किए थे अपनी बीवी से सेक्सुअल रिलेशन बना के, ऐसा कुछ आप कहना चाहते हैं?
हाँ जी बिल्कुल।
अच्छा, आपका वाल्मीकि ramayan खुला है, ये बीसवा अ, नहीं नहीं, हम पढ़ा थोड़े रहे हैं।
देखिए हम सब बताएंगे, आप पढ़ाइए मत, पढ़ाइए मत, हम सब बताएंगे, आप पूछते जाइए।
अरे भाई रुक जाइए आप, फिर आप कहते हैं कि आपने हमको रोका। मैं आपसे कहा कि मैं कुछ रेफरेंस दिखा रहा हूँ, आप कह रहे हैं पढ़ाने के लिए, हम पढ़ा थोड़े रहे हैं, आपको दिखा रहे हैं ना। रुकिए यहाँ पे जरा, थोड़ा सा आराम कीजिए।
देखिए
जब कुछ बोलना चाहता हूँ तो आप रुका कीजिए थोड़ा सा। देखें, आपने कहा कि दशरथ के वो पुत्र थे, पर मैंने जो वाल्मीकि ramayan पढ़ी, जहां से सब लोग पढ़ते हैं, उसका बाल कांड का बीसवां सर्ग है, उसमें दस नंबर जो श्लोक है वो तो कुछ और बात कह रहा है।
हम्म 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 हम्म
जरा एक बार आप देख लीजिए क्या कह रहा है, देख लीजिए आप क्या कह रहा है, बता दीजिए।
हाँ, क्या कह रहा है? हम्म
खुद देख के एक बार बताइए क्या कह रहा है।
दस, हाँ हाँ हाँ, कुछ सिंह अंदर मेरी अवस्था साठ वर्ष, साठ हजार वर्ष की हो गई है। इस बुढ़ापे में बड़ी कठिनाई से मुझे पुत्र की प्राप्ति हुई है, अतः आप राम को न ले जाइए। इसमें कौन सी बड़ी बात हो गई?
अच्छा, बड़ी बात नहीं है।
किसी कोई बुढ़ापे में अगर पुत्र, बोलिए।
आप अच्छा, आपकी उम्र साठ हजार साल हुई है? आपके यहाँ कोई व्यक्ति साठ हजार साल में बच्चा पैदा किया है?
देखिए ऐसा है, ये हजार नहीं है, साठ साल होएगा, ठीक है ना। लेकिन साठ हजार भी अगर होएगा तो कोई आश्चर्य नहीं है, क्योंकि इसमें जो है तो हाँ अतिशयोक्ति अलंकार इस्तेमाल किया गया है, ठीक है जी।
अच्छा, आश्चर्य नहीं है। अच्छा, अतिशयोक्ति अलंकार है ये, अतिशयोक्ति अलंकार है ये जहां लिखा है।
हाँ जी, हाँ जी, हम्म हम्म हाँ सर, देखिए ऐसा है, कुछ चीजें है आपको भी पता है कि वाल्मीकि, हाँ हम्म हाँ हाँ हाँ, षष्ठी वर्ष सहस्त्राणि जातस्य मम कौशिक, हाँ त्रिश्रेण्योत्य
थोड़ा संस्कृत पढ़िए तो, पढ़िए तो संस्कृत में। नहीं नहीं, संस्कृत में पढ़िए ना, षष्टि वस्त्र सहस्त्राणी लिखा हुआ है ना, तनी पढ़िए ना संस्कृत में। इसका क्या मतलब होता है? ये आपको अतिशयोक्ति अलंकार। नहीं तो इसका इसका क्या मतलब है? नहीं नहीं, इसका मतलब क्या है?
नहीं इसका, हाँ हाँ इसका, हाँ हाँ इसका साठ हजार वर्ष ही होता है, ठीक है ना।
ये षष्टि वर्ष सहस्राणी का क्या मतलब है? साठ हजार वर्ष। तो ये बताइए, आप खुद कंफर्म नहीं हैं कि जो दशरथ हैं उनकी उम्र कितनी है।
साठ हजार वर्ष ही, हाँ जी। हम्म,
अरे भाई, ये बताइए, साठ हजार साल में उनको बच्चा हुआ तो साठ हजार साल से पहले उनको बच्चा नहीं हो रहा था? ये बताइए जरा हमें।
नहीं हो रहा था, नहीं हो रहा था, नहीं हो रहा था। इसी वजह से उन्होंने चार शादियां किया।
अच्छा, नहीं हो रहा था तो अच्छा, साठ हजार साल से पहले।
हाँ
तो ये बताइए कि साठ हजार साल तक अगर कोई सेक्स करे, उसको बच्चा नहीं पैदा हो, तो ये तो अ, आपको लग रहा है कि उस व्यक्ति को फिर लोग क्या कहेंगे, मेडिकल टर्म में क्या कहते हैं फिर?
हम्म नपुंसक आ जाता है।
तो आप ये बात मानते हैं कि इनके पिता जो हैं वो नपुंसक थे और 60,000 साल की उम्र में उनको बच्चा मिला? अच्छा, बच्चा भी कैसे मिला?
हाँ आप, आप सुनिए हाँ हाँ हम्म, हम्म,
ज़रा रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए, नहीं, नहीं रुक जाइए आप। अब बच्चा जो मिला वो भी देख लेते हैं ना बच्चा कैसे मिला, वो भी तो जानना ज़रूरी है।
खराब हो गए।
उससे और थोड़ा क्लैरिटी आ जाएगी कि भाई बच्चा कैसे मिला।
हाँ हाँ
आपने कहा कि उनके बेटा थे, पर हम तो यहाँ पे देख रहे हैं कुछ और ही लिखा है। हाँ, ये 16वाँ सर्ग है वाल्मीकि ramayan का 31 नंबर श्लोक, ये पढ़ लीजिए, बालकांड।
खाली। हम्म हम्म। हाँ तो ये बताओ खीर पी करके जो हुआ था तो खीर तो एक औषधि थी ना जो इससे हवन से निकाला गया था जो यज्ञ करके निकाला गया था एक औषधि थी जो कि उनको जो श्राप लगा हुआ था परशुराम का आपको ये पता होना चाहिए आप पीछे जब नहीं पढ़ोगे सिर्फ़ वाल्मीकि पढ़ोगे और भी कथाएँ आती है जो इनको मेरी बात सुन लीजिए पहले आपको बताता हूँ पढ़ लीजिएगा कहीं ना कहीं आपको मिल जाएगा कि जब परशुराम जो है सारे सारे राजा को मार रहे थे जिस टाइम ठीक है उस टाइम परशुराम जी जो है ये दशरथ जी जो है दशरथ जी पे भी जब हमला हुआ तो दशरथ जी ने वहाँ पे शिव जी का लिंग पकड़ करके खड़े हो गए।
हाँ, बोल हुँ, हुँ। अच्छा, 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 अच्छा। हुँ, सुनूँगा। हुँ, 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 सुनूँगा, सुनूँगा, सुनाइए, सुनाइए। हुँ, हुँ।
उस समय जो है परशु हाँ जी आपको पता नहीं है कुछ भाई कुछ भी नहीं पता आपको।
क्या बात कर रहे हो? क्या बात कर रहे हो आप? अरे अरे! रेफरेंस रेफरेंस दीजिए। अरे अरे! रेफरेंस दीजिए रेफरेंस दीजिए कहाँ पे लिखा है कि शिव जी का लिंग पकड़ के खड़े हो गए?
हाँ। सुनिए हर सुनिए मैं बता रहा हूँ आपको हर चीज़ सुनिए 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 मैं बता रहा हूँ हाँ रेफरेंस आपको हर समय उसी टाइम नहीं मिलेगा रेफरेंस हाँ आपको ला के दे दूँगा मैं अभी इस टाइम मेरे पास उपलब्ध नहीं है ठीक है?
<laughs> नहीं, नहीं, अरे अरे! आप रेफरेंस दीजिए मुझे। मुझे ये रेफरेंस दीजिए। नहीं, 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 फिर मैं व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी मानूँगा फिर मैं।
मैं आपको दे दूँ ठीक है।
फिर मैं ये व्हाट्सएप का गप मानूँगा।
नहीं नहीं ये व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी नहीं है।
सुनिए, रुकिए, रुकिए यहाँ पे। देखें, आपने यहाँ पे बहुत बड़ा एक क्लेम कर दिया है, ऐसा ना हो कि भक्तजन जो हैं, आप ही की खटिया खड़ा कर दें। भाई यहाँ पे जो बातें होती है इस चैनल पे रेफरेंस के साथ होती है, क्योंकि हम लोग चाहते हैं कि हर वो व्यक्ति चाहे धार्मिक हो, चाहे किसी भी पढ़ा-लिखा हो या क्यों नहीं अशिक्षित ही क्यों ना हो, उसको भी पता चले कि भाई धर्म ग्रंथ में यही बात लिखी है, यही बात दिखाई जा रही है। आप अपने तरफ से एक ऐसा क्लेम कर दिए कि आपने कह दिया कि राम के पिताजी जो हैं अ, शिव का लिंग पकड़ के खड़ा हो गए, हैं? ऐसी आप बात कह दिए। अब ये सुनने में भी थोड़ा अश्लील लग रहा है, तो मैं तो आपसे यही कहूँगा कि पहले आप रेफरेंस दीजिए इस चीज़ का, हम लोग वो रेफरेंस देखेंगे कि वाल्मीकि ramayan में लिखा है कि नहीं लिखा है। लिखा होगा तभी ना मानेंगे भाई। आप मान लीजिए कि आप जिस बात से आगे आप अपना क्लेम ही आगे बढ़ाना चाहते हैं और वो क्लेम का ही सबूत नहीं दे रहे हैं, तो बात कहाँ आगे बढ़ेगी? ये बात मैं कह रहा हूँ 4 इन 1 आप पहले इसका रेफरेंस दीजिए तब हम लोग बात आगे बढ़ाएँगे। बोलिए।
रेफरेंस देंगे आपको।
अरे भाई, आप रेफरेंस दीजिए तब बात आगे बढ़ेगी, नहीं रेफरेंस दीजिएगा तो हम उस बात को नहीं मानेंगे, फिर जो दिख रहा है इसी को हम लोग मानेंगे। तो रेफरेंस यहाँ पे आपको दिखाना पड़ेगा जो आपने कहा है, बताइए। कहाँ पे लिखा है?
फिर तो आप जो है आप तो फिर तो नहीं फिर तो आप ज़बरदस्ती हर बात को जो है वो कर हाँ नहीं तो वाल्मीकि ramayan में नहीं मिलेगा ये वाल्मीकि ramayan में नहीं मिलेगा कुछ।
आप बता नहीं, नहीं, मैं वाल्मीकि ramayan खोल के बैठा हुआ हूँ, आप बताइए ना। कहाँ मिलेगा?
वाल्मीकि ramayan में ये जो परशुराम परशुराम के उसमें मिलेगा जो परशु हाँ परशुराम की जो किताब है उसमें मिलेगा ठीक है जिसमें परशुराम क्या बोलते हैं उसको मैं भूल रहा हूँ मैं बताऊँगा मैं थोड़ा भूल जाता हूँ।
कहाँ मिलेगा? हाँ। किसमें? म कौन-सी कौन-सी किताब में बताइए ना, किताब का नाम बताइए किताब का नाम बताइए।
जिसके अंदर जिसके अंदर परशुराम का मैं थोड़ा भूल रहा हूँ इस टाइम ठीक है ना। जो परशुराम का पूरा उसके अंदर पूरी कहानी है जिसमें उसमें मिलता है, जब वो मारने गए थे उनको दशरथ को, तो पहले सुन लीजिए एक मिनट, सुन लीजिए, सुन लीजिए, पहले पूरी बात सुन लीजिए।
हम्म। न, नहीं, नहीं बताइए ना मुझे, परशु परशुराम का किताब बताइए ना।
आप श्रोता के पास पूरी बात जाने दीजिए, ये बात झूठ नहीं है, आपकी पूरी कहानी आप जाने दीजिए थोड़ी सी देर।
हम्म हम्म। अरे भाई तो आप रेफरेंस सुनिए, कोई आपकी बात नहीं मानेगा क्योंकि इस ये चैनल जो है ना वो रेफरेंस पर ही लोग सुनते हैं। ये चैनल इसीलिए लोगों को वैल्यूएबल और विश्वसनीय है क्योंकि वो लोग भी ये बात मान के चलते हैं कि यहाँ जो डिबेट भी होती है वो रेफरेंस के आधार पर होती है।
देखिए,
भाई यहाँ पे इतने सारे लोग बैठे हैं, आपको पता है कितने यहाँ पे बड़े बड़े लोग बैठे हैं। बड़े लोग का मतलब मेहनत करके इतने अच्छे अच्छे पोस्ट पर जो गए हैं वो लोग भी बैठ के देखते हैं क्योंकि वो रेफरेंस के साथ देखना चाहते हैं ना, एक गप थोड़े सुनना चाहते हैं।
नहीं तो आप कहाँ पे ला करके सुनिए, कहाँ
तो आप आप जो है नहीं नहीं आपने आपने क्लेम कर दिया ना कि दशरथ जो है वो लिंग पकड़ के खड़ा हो गए थे, तो भाई आप इसका रेफरेंस दीजिए ना, बताइए कौन से किताब में ये बात लिखा हुआ है। जी।
कोई नहीं, मैं आपको रेफरेंस जो है बता दूंगा, मैं नेक्स्ट टाइम जब भी आऊंगा मैं ये रेफरेंस आपको लेके आऊंगा कि इस किताब में लिखा हुआ है, ठीक है।
अच्छा तो एक एक काम करते हैं, एक काम करते, आगे बताइए फिर क्या हुआ, लिंग पकड़ के खड़े हो गए तो?
और, और किताब भी, हाँ, हम्म, हाँ, फिर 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 परशुराम जी ने उनको नहीं मारा और श्राप दे दिया कि तुम नपुंसक रहोगे, ठीक है, तुम्हारे औलाद नहीं होगी, ठीक है।
अच्छा, परशुराम जी ने दे दिया।
परशुराम जी ने श्राप श्राप दिया, हाँ।
और असी शिव जी को इससे फर्क नहीं पड़ा?
तो क्या चीज फर्क नहीं पड़ा, मतलब उनको कोई फर्क पड़ेगा?
मतलब वो तो शिव का लिंग ले पकड़ के खड़ा हुए थे ना दशरथ।
हम्म, नहीं,
भाई कोई किसी का लिंग, आपका लिंग पकड़ के कोई बच्चा जो है, कोई मर्द आपका लिंग पकड़ के टंग जाएगा, आए आपका लिंग बचेगा या वो बच्चा बचेगा, बताइए आप।
लिंग, आप वो पहले आप आप अबोध बालक की तरह बात मत कीजिए। लिंग का मतलब होता क्या पहले तो ये बताइए आप।
अच्छा बताइए अब लिंग का मतलब आप नहीं नहीं ज्ञान है, बताइए ना आप।
लिंग का ज्ञान है आपको? लिंग का ज्ञान है आपको?
अब आपसे सुनेंगे, हम सुनेंगे आपसे, बताइए ना क्या है लिंग, बताइए।
हाँ हाँ, तो अब एक बताइए, लिंग मतलब संकेत होता है, ठीक है। लिंग, लिंग मतलब संकेत होता है, लिंग मतलब संकेत होता है।
क्या होता है? क्या बात कर रहे हैं आप?
हाँ जी, आपको पता नहीं है कुछ भी, इसलिए मैं बता रहा हूँ।
ये कहाँ से?
आप जब शास्त्र पढ़ोगे,
नहीं नहीं, ई कहाँ से, ई कहाँ से? नहीं, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट। आपने कहा कि मुझे लिंग के बारे में नहीं पता है, आपको कैसे पता है जरा मुझे बता दीजिए लिंग के बारे में।
हम्म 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 हम्म, हाँ मैं बता रहा हूँ, उदाहरण दे रहा हूँ, मैं उदाहरण दे रहा हूँ, सुनिए, उदाहरण दे रहा हूँ, हाँ उदाहरण दे रहा हूँ मैं आपको, हाँ हम्म हम्म, हाँ जी, हाँ
नहीं नहीं नहीं, उदाहरण क्या होता है, उदाहरण क्या होता है, उदाहरण क्या होता है? मैं उदाहरण मैं आपको दिखाऊंगा ना, आपने शिवलिंग कहा ना, बताइए, सुनाइए मुझे, सुनाइए कैसे आपको पता है, बताइए।
मुझे पता है ना, हमें सारे सब कुछ पता ही बात नहीं है लगभग।
हाँ बताइए ना, आपने शिवलिंग के बारे में बताइए।
हम्म, हाँ तो शिवलिंग के उदाहरण दे रहा हूँ मैं आपको।
अच्छा बताइए बताइए।
जैसे जैसे पहाड़ के उधर जो है आग लगी हुई है, धुआं निकल रहा है, तो हमें धुआं दिखने से ये पता लगेगा कि वहां आग है, ठीक है ना।
हाँ दीजिए। हम्म बोलिए। हम्म।
ये शिवलिंग जो है एक संकेत है कि हाँ शिव जी का ही पूजा कर रहे हैं हम, ठीक है।
अच्छा जी। हम्म।
हाँ, आप जो सोचते हो वो चीज नहीं है ये, आप ये गलत सोचते हो, ठीक है।
अच्छा। अच्छा।
पुराणों में समझाने के लिए अलग अलग तरीके से लिखा गया है समझाने के लिए, और कुछ लोगों ने गपोड़ भी दिया, इसमें कोई दिक्कत नहीं, गपोड़ा है लोगों ने, लोगों ने गपोड़ा है, ठीक है।
अच्छा। हम्म हम्म। तो ई हाँ हाँ हाँ।
लेकिन शिवलिंग को अगर भारत के अंदर समझने वाले विद्वान जानते हैं और हर आदमी नहीं जानता।
मत, मतलब हम्म
आप भी जब किसी विद्वान का सुनोगे तो शिवलिंग क्या है तब समझोगे आप।
हम्म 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 हम्म।
आप जो सोचते हैं शिवलिंग और योनि क्या है, तो वो चीज नहीं है ये, ठीक है।
अच्छा। अच्छा।
ये एक संकेतिक है, एक सिंबल है ये।
अच्छा वेद में, अच्छा वेद में शिवलिंग की चर्चा आई है?
बोलिए।
वेद में शिवलिंग की चर्चा आई है?
देखो, वेद मैं नहीं पढ़ा हूँ, ठीक है, तो मैं वेद के बारे में ज्यादा नहीं बोल सकता।
वेद में, उपनिषद में, उपनिषद में शिवलिंग की चर्चा आई है?
हाँ हम्म, नहीं, मैं वेद उपनिषद नहीं पढ़ा हूँ भाई, मैं क्यों बता रहा हूँ उसको ramayan में पढ़ा हूँ, ramayan के बारे में पूछिए।
अच्छा।
और ये, ये परशुराम का वही पढ़ा हूँ मैं जो आप।
अ, अच्छा, ramayan, ramayan में त, मतलब एक मिनट अब रुक जाइए, बहुत बोल लिए आप, अब रुक जाइए, ध्यान से सुनिए। पहले आप अब ध्यान से सुनिए, सभी लोग सुनिए इनका क्या-क्या क्लेम इन्होंने अभी गपोड़ दिया इतनी सारी बातों में। इन्होंने पहले क्या कह दिया कि दशरथ जो है उनकी 60,000 साल तक इसीलिए बच्चा नहीं हुआ क्योंकि उनको परशुराम ने श्राप दे दिया। अब इस इन्होंने ये कह दिया कि परशुराम की भी आयु 60,000 से ज्यादा थी, तभी ना परशुराम जो है राम के स्वयंवर में भी पहुँच गया। मतलब क्लेम इनका देखिए कि वो शिव का लिंग पकड़ के वो टंग गए दशरथ, तो जब शिवलिंग पकड़ के टंग गए तो परशुराम श्राप दे रहा है। भाई शिवलिंग पकड़े हुए हैं तो शिव, शिव को कोई दिक्कत नहीं है, जबकि ये किताब मैं खोला हूँ sriram आर्य का, ये बंदा साफ-साफ यहाँ पे लिख रहा है, ये ब्राह्मण व्यक्ति है और ये साफ-साफ लिख रहा है कि शिवलिंग मतलब ऊपर का जो भाग है इसको शिवलिंग कहते हैं, नीचे का भाग जो है पार्वती भग योनि है। अब ये कह रहे हैं कि ये चीज है ही नहीं, ये संकेत है। अरे भाई संकेत है तो उसके चित्र भी उसी तरह से क्यों है? अच्छा, रेफरेंस इन्होंने से मैंने मांगा कि भैया आप रेफरेंस दे दीजिए कि कहाँ से ये बात आपने कही, तो ये नाम नहीं बोल रहे जहाँ परशुराम का दिया है। परशुराम तो भैया आप बोल देते ना पुराण में दिया है। वाल्मीकि ramayan का जो लेखक है वाल्मीकि, उसको ये बात नहीं पता है। ये बात किसको पता चल रही है? पुराण के लेखक को। अब पुराण का लेखक ही बोल रहा है कि भाई शिवलिंग का मतलब होता है लिंग, वो लिंग बता रहा है। यानी कि ये अपने ही स्टेटमेंट को मुँह ऊपर करके थूक दिए, अपने ही मुँह के ऊपर गिर गया इनके। अरे भाई पुराण से ही आप हवाला दे के बात कह रहे हैं, आप पुराण ही कह रहा है कि शिवलिंग का मतलब शिव का ही लिंग बता रहा है। इसमें ये पूरा दिखा हुआ है, कई बार दिखाया हूँ, बार बार दिखाऊँगा मैं। ऐसा थोड़े है कि आप लोग जो है कुछ भी आके झूठ बोल के चले जाएँगे, ये है वो है, चिन्ह है चिन्ह है। ये क्या होता है चिन्ह है चिन्ह है? यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि वो जो है वही चीज है, शिव, शिव का ही लिंग इसमें बताया गया, मुतेंद्रिय ही बताया गया है। मैं दिखा देता हूँ ना यहाँ पे, ये देख लीजिए आप लोग, ये शिवलिंग शिव की, शिव की मुतेंद्रिय ही चैप्टर का नाम है, 9 नंबर चैप्टर देख लीजिए, 37 नंबर पेज में दिया हुआ है, ये देख लीजिए। पुराण का लेखक जो है साफ साफ करे, वहीं का रेफरेंस दे के आप बोल रहे हैं कि ये है वो है, फिर झूठ भी बोल रहे हैं, हैं? ऐसे थोड़े चलेगा भाई साहब, ऐसे नहीं चलता है। मैं पूरा खोल के आपको दिखाता हूँ ना, मैं देखना बहुत जरूरी है, न देखने के कारण आप लोग कुछ भी संकेत है संकेत है। अरे भाई संकेत है तो बेवकूफ था क्या वो लेखक? लेखक बेवकूफ थोड़ा था जो उसने लिखा ही नहीं है, वो लिख के गया, वो बता रहा है शिवलिंग। ये देखिए ये चैप्टर यहाँ पे देख लीजिए साफ साफ, शिवलिंग शिव की मुतेंद्रिय ही है। है जी, कहाँ गए ये 4 इन 1? भाई देखिए तो आप पुराण का रेफरेंस देके बताए कि वहां पे परशुराम ने श्राप दे दिया, वही पुराण का लेखक बोल रहा है शिवलिंग का मतलब शिव की मुतेंद्रिय ही है। ये आपके महाभारत, ये देख लीजिए, महाभारत अनुशासन पर्व अध्याय 14, महाभारत तक जो है ये सब बात कह रहा है। और आप जो है, आप क्या बता रहे थे अभी कि ये है वो है, आप लोग चिन्ह है, ये है वो है। ये ब्राह्मण जो है ये किताब लिखा है, अब वो बता रहा है कि मुतेंद्रिय ही है।
आप सुनिए सुनिए एक मिनट, आप आपको पता है कि इस पे इस पे केस भी हो चुका है, ठीक है ना?
हाँ बोलिए ना, बोलिए। तो केस हो गया तो ये तो लिख रहा है कि मेरे ऊपर तो तीन बार केस गया, तीनों बार जीत गया, ये तो लिख रहा है अपने किताब पे। भाई आपने केस केस आपने क्यों किया?
ठीक है, देखिए ऐसा है।
आपने एक ब्राह्मण के ऊपर केस क्यों किया है? तीनों बार वो जीत गया ना, बात तो ये हुई। यानी कि कोर्ट ने भी ये बात माना कि यही चीज सही है। ये वैसी घटना है जैसे ललई सिंह यादव की जो सच्ची ramayan है, जिस पर लोगों ने उत्तर प्रदेश सरकार ने केस किया था और ललई सिंह यादव जीत गए थे, तो फिर सच्ची ramayan को गारंटेड मिल गया, गारंटी मिली कि हाँ वो बिकेगी बिकेगी और वो अवेलेबल होगी। हारा थोड़े है, जीत गया, यानी कि ये जो लिखा है वो सही है। आप झूठ मूठ का बोल रहे हैं कि चिन्ह है, ये है वो है। बताइए फोर इन वन।
हाँ, हम यही बता रहे हैं, आप ये मतलब ऐसे ऐसे आदमियों का जो है ला कर प्रमाण दिखाते हो, और कहीं प्रमाण है आपने?
हम्म।
इसके एक ही प्रमाण है आपके पास?
अरे भाई ये थोड़े ही है, महाभारत का अभी दिखाया ना आपने। अब ये देखिए ना, ये शिव पुराण लीजिए, शिव पुराण बिंदेश्वरी टीका संहिता अध्याय सिक्सटीन, ये पढ़िए ना एक बार, पढ़ लीजिए हिंदी अनुवाद इसका, पढ़िए क्या लिखा है। ये तो शिव पुराण की है ना, जिसमें शिव की, जिसमें देखें मेरी साउंड डबल आ रही है, पढ़िए एक बार।
ये तो शिव पुराण नहीं, अनुवाद अनुवाद कौन किया है?
अरे भाई अनुवाद आपके, ये देखें शिव पुराण का बिंदेश्वरी टीका, ये कोई सिंपल आदमी नहीं किया है, बिंदेश्वरी टीका है, यानी मान्यता प्राप्त आपके सो कॉल्ड जो अपने को सनातनी बोलते हैं उन लोगों का टीका है। आपके शिव पुराण में, शिव पुराण खुद जिसमें शिव की चर्चा है, वो खुद बोल रहा है कि भैया ये जो है, ये देखे क्या लिखा है अर्थ, पढ़िए ना एक बार, कहाँ गए ये फोर इन वन, पढ़िए जरा एक बार क्या लिखा है।
यही मैं पढ़ लिया।
नहीं नहीं, एक बार पब्लिक नहीं पढ़ पाई ना, पब्लिक को सुनाइए ना एक बार क्या लिखा है।
शिव जी अपने पुरुष चिन्ह अर्थात लिंग को पूजने में प्रसन्न हो जाते हैं। इसमें चिन्ह का चिन्ह कार्य
ऊपर से अर्थ देखें, अर्थ अर्थ से पढ़ना है ना, ऊपर अर्थ से पढ़िए ना।
नारी जननेन्द्रिय सहित पुरुष जननेन्द्रिय और पुरुष जननेन्द्रिय सहित नारी जननेन्द्रिय, यह दोनों परमात्मा भोग के निमित्त और नित्य भोग के लिए है। लेकिन नीचे तो आपको चिन्ह की बात आई ना कि शिव जी अपने पुरुष चिन्ह का अर्थात
अरे भाई ऊपर जब लिख दिया अर्थ में कि नारी जननेन्द्रिय सहित पुरुष जननेन्द्रिय और पुरुष जननेन्द्रिय सहित नारी जननेन्द्रिय, यह दोनों परस्पर भोग के निमित्त और नित्य भोग के लिए हैं। इसने सीधे सीधे बोल दिया कि नारी की जो जननेन्द्रिय, नारी का जो गुप्तांग है और जो पुरुष का गुप्तांग है और पुरुष जननेन्द्रिय सहित नारी दोनों एक साथ मिले हुए, इसकी बात कर रहा है। तो आप जो कह रहे थे वो नीचे लिखा है कि आप लोग पुरुष चिन्ह लिंग को पूजने से प्रसन्न हो जाते हैं, वो लिखा है कि वो दोनों का वो है कॉम्बिनेशन है वो, इसका ये अर्थ निकलता है। शिव पुराण खुद कह रहा है। आप जबरदस्ती आके यहाँ पे कहानी सुना रहे थे कि भाई वो चिन्ह होता है, ये होता है, वो होता है। काहे इतना झूठ बोलते हैं मिस्टर फोर इन वन, हैं? कैसे काम चलेगा इतना झूठ का।
देखिए ऐसा है, आज का ये, ये समय ऐसा है ना कि सत्य को लोग झूठ बना रहे हैं और झूठ को सत्य बना रहे हैं, मैं ये देख रहा हूँ, ठीक है ना।
हम्म। अच्छा जी। हम्म। अच्छा, ये शिव पुराण और वायु संहिता है, ये भी जरा एक बार पढ़िए क्या लिख रहा है।
हाँ, जलहरी पार्वती है और लिंग साक्षात शिव जी हैं, इनके पूजन से दोनों का पूजन हो जाता है।
हाँ बताइए बताइए बताइए। अब तो ये सीधे सीधे बोल दिया कि लिंग वेदी, वो जो लिंग वेदी है मतलब कि जो ऊपर जो लिंग है और नीचे जो वेदी वो जो बनी हुई है उसको बोल दिया कि यही पार्वती हैं और लिंग जो है वो साक्षात शिव जी हैं, जो मैं शुरू में दिखाया आपको।
हाँ।
और इन्हीं के पूजन से दोनों का पूजन हो जाता है, यानी उन्हीं दोनों की पूजा हो रही है। अब वहां पे लिंग देवी बना हुआ है, बताया भी जा रहा है कि जो नीचे का वेदी है वो पार्वती है। भाई साहब, ऐसी बातें आप लोग पुरुष जनेन्द्रिय और महिला जनेन्द्रिय पूजा करवा रहे हैं, फिर देवी देवता का बता दे रहे हैं कि ये पुरुष का है ये है। बताइए, आपका लिंग का आकृति आपका बच्चा बना दे, आए एक मूर्ति बना दे आपके लिंग का, और वो क्या करे कि महिला का आपके घर में महिला जो है माता जी का बना दे और कहे कि हमारे पिताजी का लिंग है ये माता जी का लिंग है, ये दोनों की हम पूजा करेंगे, आपको सही लगेगा? फोर इन वन ये सही लगेगा आपको?
देखिए,
आप फिर किसी से कोई दूसरा पूछे कि अबे ये क्या बना दिए हो तुम गंदा संदा, तो कहे कि नहीं नहीं ये चिन्ह है, ये चिन्ह है हमारे माता पिता के प्रतीक होने का, तो आपको सही लगेगा? बताइए जरा हमें।
मैं बता तो रहा हूँ कि आप सही नहीं लेके जा रहे हो आप।
हम्म।
ये इस चर्चा हटाओ, मैं अब आपको सुनिए, मैं आपको सुनिए,
अब देखिए, अब हमने सत सत्य बात बोल दी, वही चीज प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल बात बोल दिया तो आप कह रहे हैं कि सही नहीं ले जा रहा हूं।
इसका इसका प्रूफ लेकर नहीं बैठा हूँ, जिस दिन प्रूफ लेकर बैठूंगा उस दिन शिव जी की बात करूंगा, ठीक है ना।
इत- हम्म। हम्म।
आप तो ramayan की बात है तो आपने भगा के हाल ठीक है ना।
आप एक काम आप आप एक काम कीजिए, आप प्रूफ लेके आइए। हम तो ramayan की ही बात कर रहे थे, आप ही शिवलिंग पर गए थे। हम तो ramayan की बात कर रहे थे। आप जाइए, एक काम कीजिए, जिस दिन आपके पास प्रूफ होगा उसी दिन आइएगा, ठीक है ना। आप बिना सबूत के चले आते हैं, मजा नहीं आता है। सबूत लेके आइए, सबूत पे बात करेंगे, आपको पूरा मैं समय दूंगा।